दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा Facebook ki dusri id delete kaise karte hain परमानेंटली। अगर आपने फेसबुक में दो अकाउंट बना रखे हैं और दूसरा अकाउंट आपको डिलीट करना है तो इसके लिए आपको ऊपर में थ्री लाइन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपकी प्रोफाइल आपको दिखाई देगी और यहाँ पर एक एरो दिखाई देगा या यहाँ पर फिर आपकी दूसरी फेसबुक की आईडी दिखाई देगी। दोनों में से एक ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। अब नीचे में इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। जो दूसरी आईडी आप डिलीट करना चाहते हैं उस अकाउंट में दोस्तों आपको स्विच हो जाना है पहले। तो इसके लिए क्या करना है, नीचे लॉग इनटू अनदर अकाउंट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपने फेसबुक ऐप के अंदर जितने भी अकाउंट लॉगिन किए थे वो सारे अकाउंट आपको यहां पर दिखाई देंगे। तो जो दूसरी आईडी आप डिलीट करना चाहते हैं उस आईडी को आपको ओपन कर लेना है। जैसे कि मैं ये वाली आईडी डिलीट करना चाहता हूं तो मैंने इस पर क्लिक किया, ये लॉगिन हो जाएगी। ठीक है, इस तरह से आप यहां पर दूसरे अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। अगर आपको इस तरह से ओपन करना नहीं आ रहा है तो जो आपका पहला अकाउंट है उसे आपको लॉग आउट करना है और दूसरे वाले अकाउंट को लॉग इन कर लेना है। इसके बाद ऊपर में थ्री लाइन पर क्लिक करना है। अब यहां पर आप देखेंगे हमारा दूसरा अकाउंट जो है वो लॉगिन हो गया है। अब यहां पर नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आपको see more in account centre पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर पर्सनल डिटेल्स पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आपको अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आपको डीएक्टिवेशन और डिलीशन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर अगर आपने अपने फेसबुक अकाउंट को इंस्टाग्राम अकाउंट से कनेक्ट कर रखा है तो यहां पर आपको इंस्टाग्राम की प्रोफाइल भी दिखाई देगी। तो यहां पर आपको फेसबुक प्रोफाइल पर क्लिक करना है। अब यहां पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। अगर आप अपना अकाउंट डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो आपको इसे डीएक्टिवेट पर सेट रखना है, लेकिन अगर आपको अकाउंट डिलीट करना है तो आपको यहां पर इसे डिलीट अकाउंट पर सेट कर देना है। इसके बाद नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करना है। अब यहां पर आपको एक रीजन बता देना है फेसबुक को किस वजह से आप अपना फेसबुक अकाउंट डिलीट कर रहे हैं। तो यहां पर आप कोई भी एक ऑप्शन सिलेक्ट करें और नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इसके बाद फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब यहां पर आपका जो अकाउंट है हमेशा के लिए डिलीट होने वाला है। तो आपने फेसबुक अकाउंट में जो भी फोटो वीडियो अपलोड की है, जो भी चैट वगैरह की है, अगर उसे आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, नहीं करना है तो नीचे आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहां पर आपको अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड डाल देना है। अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है फेसबुक का तो कैसे फेसबुक का पासवर्ड पता करते हैं, इस टॉपिक पर मैंने पहले से वीडियो बना रखी है। उस वीडियो का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऊपर आई बटन पर और एंड स्क्रीन में आपको मिल जाएगा। तो यहां पर मैं फटाफट से पासवर्ड डाल देता हूं। पासवर्ड डालने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। आप देखेंगे यहाँ पर डिलीट अकाउंट का ऑप्शन आ गया है। अब डिलीट अकाउंट पर क्लिक कर देना है।
डिलीट अकाउंट पर क्लिक करने के बाद आपका जो फेसबुक अकाउंट है वो लॉग आउट हो जाएगा और परमानेंटली डिलीट भी हो जाएगा। यहाँ पर कुछ टाइम लग सकता है। आप देखेंगे यहाँ पर आपका जो दूसरा वाला अकाउंट है वो डिलीट हो गया। अब यहाँ से दोस्तों आप अपने पहले वाले अकाउंट को लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान भी रखना है, जो दूसरा अकाउंट आपने डिलीट किया है उसे दोस्तों आपको 30 दिन तक लॉगिन नहीं करना है। अगर आप 30 दिन से पहले पहले लॉगिन कर लेंगे तो फिर दोस्तों आपका अकाउंट वापस आ जाएगा, डिलीट नहीं होगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। 30 दिन तक अकाउंट में लॉगिन नहीं करना है, आपका अकाउंट डिलीट हो जाएगा। 30 दिन से पहले पहले लॉगिन कर लेंगे तो अकाउंट वापस आ जाएगा। अब यहां पर आप देख सकते हैं हमने इमोजी वाली आईडी डिलीट की है। अगर मैं दोबारा से इसे लॉगिन करता हूं तो ये वापस आ जाएगा। यहां पर मैं लॉगिन करता हूं, कुछ टाइम पेज लोड होगा और यहां पर ये अकाउंट वापस आ जाएगा। आप देखेंगे यहां पर मैं कंटिन्यू करता हूं, यहां पर आप देखेंगे यहाँ पर लॉगिन हो रहा है और ये लॉगिन हो जाएगा, वापस भी आ जाएगा। आप देखेंगे अकाउंट वापस आ गया है। तो इस बात का ध्यान रखना है, 30 दिन तक आपको अकाउंट को लॉगिन नहीं करना है, ना तो अकाउंट वापस आ जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।